नमस्कार, आप देख रहे हैं technical Griva, मैं हूं ग्रीवा और स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। YouTube पर ग्रो करने के लिए ये तो इम्पोर्टेंट है कि हम अपने कंटेंट को इम्प्रूव करें, अपनी वॉइस क्वालिटी को सुधारें, YouTube पर अच्छे तरीके से वर्क करें। लेकिन इसके साथ ही आपको और भी कई चीज़ें ध्यान देनी होती हैं अगर आप अपने YouTube channel को ग्रो करना चाहते हैं और अपनी वीडियोस पर काफ़ी अच्छा खासा व्यूज़ लाना चाहते हैं। सो, आज के इस वीडियो में हम आपको YouTube Studio के एक ऐसे फीचर के बारे में बताएंगे जिसका अगर आप अच्छी तरीके से यूज़ करते हैं, अच्छे तरीके से अगर आप उसे समझ लेते हैं तो आपका चैनल ज़रूर ग्रो होगा और आपके चैनल पर कोई भी ऐसे वीडियो नहीं होगी जिस पर आपके मन मुताबिक व्यूज़ ना आए। यानी कि हर वीडियो पर काफ़ी अच्छे खासे व्यूज़ आ सकते हैं अगर आप इस फीचर को ध्यान से देखते हैं तो। सो चलिए फिर इस फीचर के बारे में जानते हैं। और अगर आप अभी तक चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए फिर जानते हैं YouTube के उस फीचर के बारे में जिसका अच्छे तरीके से यूज़ करके आप अपने चैनल को ग्रो कर सकते हैं।
तो इसके लिए आपको सबसे पहले किसी वेब ब्राउज़र में अपना YouTube Studio ओपन कर लेना है। YouTube Studio ओपन करने के बाद इस तरफ आप स्क्रॉल करेंगे नीचे तो यहाँ पर आपको एनालिटिक्स का ऑप्शन मिलेगा। एनालिटिक्स के ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको ऑडियंस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा वीडियोस ग्रोइंग योर ऑडियंस। तो थोड़ा सा नीचे आपको और स्क्रॉल करना है और यहाँ पर आपको मिलेगा सी मोर का ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे नंबर्स और काफ़ी सारे डॉट्स आ रहे होंगे। यहाँ पर इसमें थ्री टैब आपको मिलेंगे। पहला है न्यू व्यूवर्स, दूसरा है new viewers who return and तीसरा है व्यूज़ का। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह की लिस्ट आपके सामने ओपन होगी। इनमें न्यू व्यूवर्स की ये लिस्ट बता रही है कि कौन-कौन से वीडियो ने पब्लिक होने के बाद कितने नए ऑडियंस को अट्रैक्ट किया है। और इसकी सेकंड वेब ये बता रही है कि जितने भी न्यू व्यूवर्स थे उसमें से रिटर्निंग व्यूवर कितने बने, यानी कि जितने भी नए व्यूवर उस वीडियो पर आए हैं उसमें से कितने व्यूवर ऐसे थे जो उस वीडियो को देखने के बाद दोबारा आपके चैनल पर आए हैं। तो आप यहाँ से ये पता कर सकते हैं कि आपके जो, आपकी कौन से वीडियो पर काफ़ी ज़्यादा न्यू व्यूवर्स आए हुए हैं और कौन से वीडियो से वो न्यू व्यूवर्स रिटर्निंग व्यूवर बने हैं। उसके बाद आपको इस लिस्ट के जस्ट नीचे जाना है। इसमें आपको कुछ और वीडियो की लिस्ट मिल जाएगी जिसका नेम है बॉटम परफॉर्मिंग वीडियोस। तो यहाँ पर वो वीडियोस हैं जिस पर रिटर्निंग व्यूवर सबसे कम है। ऊपर वाली लिस्ट में वो वीडियोस थी जिन पर रिटर्निंग व्यूवर काफ़ी ज़्यादा थे, व्यूज़ ज़्यादा थे और न्यू व्यूवर ज़्यादा थे। लेकिन इस लिस्ट में आपको वो वीडियोस मिल जाएंगे जिस पर व्यूज़ कम है, रिटर्निंग व्यूवर कम है और न्यू व्यूवर्स भी कम है। तो इन लिस्ट को देखकर आपको यही पता चलेगा कि कैसी वीडियोस हैं, किस टाइप की वीडियोस हैं जिन्हें अब फ्यूचर में आपको अपने चैनल पर अपलोड नहीं करनी है। मतलब जो मिस्टेक आपने इन वीडियोस में की है वो मिस्टेक आपको और किसी वीडियो में बिल्कुल भी रिपीट नहीं करनी है।
सो, इन फ्लॉप हुई वीडियोस को आप देख लीजिए और जो भी मिस्टेक आपने इन वीडियोस में किया है, कुछ भी मिस्टेक हो सकती है वो आपको वीडियो देखने के बाद समझ में आ जाएगी, वो आपको अपनी अगली वीडियोस में बिल्कुल भी नहीं करना है। और आपकी जिस वीडियो की परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा हाई है उस वीडियो की तरह ही आपको अपनी और भी वीडियोस बनानी है ताकि आपके चैनल पर व्यूज़ अच्छे खासे आएँ और आपके जो न्यू व्यूवर्स हैं वो रिटर्निंग व्यूवर्स ज़रूर बने। तो यहाँ पर इन सब चीज़ों को देखकर आप खुद ही समझ सकते हैं कि आपकी किस टॉपिक की वीडियो, कौन सा आपका कंटेंट वायरल जाने वाला है और कौन सा कंटेंट ऐसा है, कौन सी वीडियो ऐसी है जो फ्लॉप होने वाली है। बस इसके लिए आपको इन फीचर्स को थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है।
सो आई होप कि आप समझ गए होंगे कि अपने चैनल पर हार्ड वर्क करने के साथ साथ कंटेंट को इम्प्रूव करने के साथ साथ ये भी ज़रूरी होता है कि हम ये पता करें कि हमारी ऑडियंस को क्या पसंद है, हमारी कौन सी वीडियो हमारी ऑडियंस ज़्यादा देखती हैं, किस वीडियो पर, किस वीडियो के ज़रिए हमारे चैनल पर काफ़ी ज़्यादा ऑडियंस आए हैं और हमारे चैनल पर ऐसा कौन सा वीडियो है जिसे हमारी ऑडियंस नहीं पसंद करती और क्यों नहीं पसंद करती। सो, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए और इस टॉपिक से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आप पूछना चाहते हैं या फिर यूट्यूब से रिलेटेड अगर आप कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।